ना आजकल बहुत डरे हुए हैं। मैं अपनी थर्टीज में आने वाला हूँ बहुत जल्दी और हम दोस्त मिलकर ना रोज यही बात करते हैं कि यार अब तो भाई बस शादी होने वाली है। ये कोई खुशी वाली सेंस में नहीं है, डरी हुई सेंस में है। एंड लेट्स बी ऑनेस्ट यार, लड़के ने पढ़ाई की, लिखाई की, बिजनेस स्टार्ट किया, अपनी थोड़ी सी लाइफ जी, पार्टी की, ट्रैवल कर लिया और थोड़ा बहुत पैसा कमा लिया। अब डर बस यही है कि बाय चांस भगवान ना करे कोई ऐसी लड़की मिल जाए जो हमारे पेरेंट्स को ना समझे, हमारे हार्ड टाइम्स में हमारे साथ ना खड़ी हो और रात को जब हम लोग काम करके आए तो हमें वो कलेश देखने को ना मिले। I know कि वो घर छोड़ के आएगी, उसकी खुद की लाइफ चेंज होगी, but the major thing is the law. लड़कों के साथ नहीं है वो, and that's the sad truth. पहले टाइम में भाई लोग प्यार में होकर शादी कर लेते थे, ये सब थिंकिंग आती भी नहीं थी, बट अब टाइम बहुत चेंज हो गया है एंड येस अब लोग सोच समझ के डिसीजंस लेना चाहते हैं। एंड इनफैक्ट कुछ कहते हैं कि मेरे को शादी ही नहीं करनी है। इसका सबसे सिंपल सोल्यूशन ये है कि भाई या तो पूरी जिंदगी सिंगल रह लो, लोगों के ताने सुनते रहो, या फिर थोड़ा सा कम्युनिकेटिव हो जाओ, जो प्रिकॉशंस ले सकते हो वो अभी से ले लो सोच समझ कर और टाइम लेकर चीजें करो, वरना दुनिया तो भाई चली रही है धोखों पर। भाई लड़के ना आजकल बहुत डरे हुए हैं।
सो, इसको हम सारे तरीकों से देखते हैं, ठीक है। पहली एडवाइस यहाँ से लेते हैं, stay single. If you can manage to without feeling lonely, without feeling isolated, without feeling sad, without feeling कि तो मुझे किसी इंसान की ज़रूरत है, विदाउट फीलिंग कि रात को जब मैं सोता हूँ तो दुख महसूस होता है, काश ज़िंदगी में कोई होता। टिंडर डाउनलोड करके बैठे हैं, स्वाइप कर रहे हैं लेकिन लाइक्स नहीं आ रहे, लेकिन टिंडर डाउनलोड करके बैठे हैं, इंस्टाग्राम पे डालते हैं, व्हाट्सएप पे स्टेटस डालते हैं, जैसे बड़े चौड़े मर्द हैं हम, फलाना ढिमका, हमें कोई नहीं चाहिए, हम तो सिंगल हैं, चौड़े से सिंगल हैं। लेकिन अंदर अंदर कट रहे हो, अंदर अंदर तड़पते हो, अंदर अंदर लड़कियों को देखते हो, दूसरों को जब रिलेशनशिप देखते हो तो बिल्कुल अंदर से आँसू निकल आते हैं। अगर ये स्थिति है तो स्टे सिंगल मतलब है मृत्यु आपकी निश्चित है बहुत जल्दी। क्योंकि जब आप यहाँ पे जो महसूस कर रहे हो वो शरीर भी फील कर रहा है, एंड शरीर और दिमाग दोनों एक दूसरे से पूरी तरह से एंटैंगल्ड हैं, कुछ जुदा नहीं हुआ हुआ है। कोई यहाँ से दुखी है तो इसका मतलब नहीं फिजियोलॉजिकल फंक्शंस भी उसी हिसाब से चल नहीं रहे। दुख सिर्फ ये नहीं होता दिमाग का दुख है, दुख एक पूरा पूरा ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम को हो सकता है इन्वॉल्व कर ले, हो सकता है आप हाइपर विजिलेंट स्टेट में आ जाएँ, हो सकता है आप स्ट्रेस फील करते रहते हैं, तो स्ट्रेस से क्या होता है, ब्लड प्रेशर बढ़ता है, ब्लड प्रेशर से क्या होता है, हाई ब्लड प्रेशर से हार्ट अटैक का, कार्डियोवैस्कुलर प्रॉब्लम्स, सारी चीजों को आप देखते चले जाओगे over the period of time. Simple inflammation बढ़ जाती है शरीर में, इन्फ्लेमेशन से अगेन मृत्यु हो जाएगी आपकी, कोई ना कोई चीज हो जाएगी, आप डायबिटीज डेवलप कर लोगे, आप कुछ और डेवलप कर लोगे एंड आप बहुत अर्ली डेथ की तरफ बढ़ने लग जाओगे। या तो मैं ऐसा इंसान हूं जिसको है कि मुझे जिंदगी से प्यार है, जीवन से प्यार है, मैं सुबह उठता हूं, सोचता हूं आज कार्डियो कितने बजे करना है, आज या स्ट्रेंथ ट्रेनिंग कितने बजे करनी है, आज काम में कितना फोड़ना है, किस लेवल का गोल है मेरा आज काम का फोड़ने का। भाई मेरे दोस्त हैं, किसी को आज शाम को किससे मिलने जाना है, किससे कहां बात करनी है, घर में सब कुछ बढ़िया चल रहा है, लाइफ में एक्साइटमेंट से उठ रहे हो।
जो तुमने टास्क डिस्ट्रीब्यूट कर रखे हैं, टास्क मतलब simple family goal oriented task भी, not just work oriented. Her goal oriented task toward multiple multi faceted reality, जिसमें फिटनेस भी आता है, खुशी भी आती है, एक्साइटमेंट भी आता है, फन भी आता है, लिविंग भी आता है, हॉबीज फुलफिलमेंट भी आती है, इंटेलेक्चुअल फुलफिलमेंट भी आती है, इंटरेस्ट फुलफिलमेंट भी आती है, सोशलाइजिंग भी आती है, एंड तुम बिल्कुल वैल्यू करते हो, चेरिश करते हो उसके बाद स्लीप को भी। आठ नौ बजे तक तुम घर आते हो, बढ़िया अपना खाना वाना खा खा के तुम आराम से एक, एक, एक घंटा रीडिंग ले रखते हो, किताब खोलते हो, तुम आराम से सोते हो आठ घंटा, बिल्कुल बढ़िया खूबसूरत ड्रीम से भरी हुई नींद। तुम्हें कुछ नहीं होने वाला, बढ़िया जिंदगी जी रहे हो तुम। What you feel is the factor that will decide कि तुम्हारी जिंदगी कितनी लंबी होने वाली है। डॉक्टर के पास इंसान क्यों जाता है? क्योंकि एक सिम्टम तुम फील कर रहे हो कहीं ना कहीं किसी बॉडी पार्ट को लेके, अगर हार्मोनल प्रॉब्लम्स है तो स्लीप के धज्जियां उड़ी हुई हैं, तुम डिप्रेस फील कर रहे हो। हर एक चीज का एक इफेक्ट है जो कि एक्चुअल में how you feel से कनेक्टेड है। डिप्रेशन भी क्या है? हम फिजियोलॉजिकली फील करते हैं depression because motivation and pleasure किसी भी तरह से in all aspects of life almost खत्म हो चुका होता है, जिसे कहते हैं एनहेडोनिया। स्ट्रॉन्ग मार्कर होता है डिप्रेशन का एनहेडोनिया। तो भाई सिंगल रहने की एडवाइस जो बहुत सिंपल हम दे सकते हैं, सिंगल रहो, ये बहुत कॉम्प्लेक्स एडवाइस है क्योंकि ये डिपेंड करती है एक्चुअल में चीज को आप समझे कैसे हो। यानी कि आप एक चीज समझो, नवाजुद्दीन सिद्दीकी का जो वीडियो था उसमें वो कह रहा है भाई सिंगल रहो, वो कह रहा है, आप उसकी स्टोरी देखो, एक इंसान प्यार करता था, विश्वास किया, शादी करी, साथ में रहा, शादी में भयंकर प्रॉब्लम्स आई, माथा लिया उसने फोड़ दिया, शादी खत्म हो गई। अब उसकी समझ कहां पे है? ये बहुत बड़ा प्रश्न ये होता है जो लोग पूछते नहीं अपने आप से, मेरी समझ कहां है? उसकी समझ है कि भाई ये तो बहुत तो कौड़ी का एक्सपीरियंस था, तो शादी से मुक्ति, सिंगलहुड उसके लिए सबसे ज्यादा स्वादिष्ट स्टेट है कि मैं उस स्टेट में नहीं हूं। तो उसकी एक्चुअल जो समझ है प्रेजेंट की, वो हमेशा होती है इन कंपैरिजन या comparative to the states that he was, and compare to that he feels blissful now, because उसकी जिंदगी में जो भी प्यार को एक्सपीरियंस था उसका प्यार का, वो महा महा स्ट्रेसफुल, महा टॉक्सिक था। तो in comparison to the toxicity that now I register as love in my brain, I feel singlehood as freedom. इस परिभाषा को अगर तुम सिंपल मद्देनजर रखते हुए देखोगे तो बहुत ज्यादा डिवोर्स लोग, इसलिए तुम देखोगे एक्चुअली में काफी खुश होते हैं। मेरे फ्रेंड्स हैं जितने भी जो डिवोर्स हैं, they are at the happiest states of their life. अगर वो शादी ना किए होते, अगर वो सिंगल होते, तो सबसे मिजरेबल भी वही थे। ट्राई टू अंडरस्टैंड हुआ क्या, जब तक शादी नहीं थी तब तक वो कंपैरिजन था ही नहीं। समझ क्या है आपकी प्रेजेंट में, ये बहुत बड़ी चीज होती है। जो भी इंसान सिंगल है, सबके पास साथी है, मेरे पास साथी नहीं है, तो तुम्हारी समझ होती है डेप्रिवेशन की, डिनाइल की, रिजेक्शन की, पेन है उसमें, और पेनफुल ज़िंदगी जी रहे हो, जिसे कोई प्लीज़ ग्लोरीफाई मत करना उसको, और जो ग्लोरीफाई कर भी रहा है वो डिप्रेशन के प्रति ही जा रहा है। ये कोई बहुत बढ़िया पेन नहीं है, सफरिंग है। वहीं पे एक इंसान जो प्यार में आया, रिलेशनशिप में आया, आठ साल उसका भाई उसको हुआ कि मैं मैं यहाँ मर रहा हूँ, मेरी आत्मा मर रही है इस रिलेशनशिप में। आपका प्यार चार साल पहले खत्म हो चुका है, आप एंजाइटी में जीते उस घर में, कब कसे जाएगा नया ताना, कब होगी नई लड़ाई, कब होगा मिस इंटरप्रिटेशन, कब होगा फिर वही बात, फिर वही चीज। आदमी का मुँह ऐसा है बट वो जी रहा है। फिर जब उससे अगर डिवोर्स होता है, मुक्ति मिलती है, तो समझो that's a very different person. वो सिंगलहुड अक्वायर नहीं कर रहा उसके बाद, वो एक्चुअल में पीस अक्वायर कर रहा है, क्योंकि वो महा एंजाइटी वाली स्टेट से मुक्त हो गया। ये एक्सपीरियंस बाय एक्सपीरियंस चलता है, क्योंकि गेम ही ज़िंदगी का ऐसा है, आप कंट्रोल नहीं कर सकते। हवा का रुख जहाँ है आप उसके हिसाब से बह सकते हो, आप उसके हिसाब से अपना डायरेक्शन ले सकते हो। वो ही है खिलाड़ी जो लाइफ में हवा का रुख देखता है और उस तरफ फ्लो करता है। लेकिन जो भी इंसान इस वहम में है कि मैं कंट्रोल कर सकता हूँ, वो चला गया। सो अब यहाँ पे आते हैं, पहला असर्शन था कि भाई अगर उसकी पर्सनालिटी या उसका बिहेवियर वो ना निकले जो हम सोच रहे हैं, इट्स वेरी लाइकली जिंदगी में, I am not saying for the worst by the way, but बहुत ज्यादा लाइकली है कि जब आप इंसान के साथ बैठोगे, जो इंसान आपको स्टार्टिंग में दिख रहा है और दो साल बाद जो इंसान होगा उसमें बहुत फर्क दिख चुका होगा, क्योंकि आप बहुत कुछ इंसान के बारे में जानोगे, बहुत कुछ वो इंसान अपने बारे में जानेगा। सी, हम हमेशा इस अजम्पशन में चलते हैं कि हम जिस भी इंसान से मिल रहे हैं कि उस इंसान को पता है वो कौन है। पच्चीस सौ लोग तुम्हारे अराउंड तुम्हारी लाइफ में जो मिले हैं वो वहम में जी रहे हैं कि हम कौन हैं। पच्चीस सौ लोग जो तुम्हारी लाइफ में तुम्हें मिले हैं वो मूवी के फेवरेट कैरेक्टर्स प्ले कर रहे हैं। पच्चीस सौ जो लोग तुम्हें मिले हैं वो एक्चुअल में मूवी के कैरेक्टरों की लाइन के हिसाब से बिहेवियर्स एक्वायर करके बैठे कि कूल बिहेवियर क्या होता है, वो लिटरली वो एनैक्ट कर रहे हैं। पच्चीस सौ लोग तुम्हें मिले हैं जो टिकटॉक, इंस्टाग्राम यहाँ से एडवाइस ले रहे हैं कि रिलेशनशिप पे एनैक्ट कैसे किया जाता है, फॉर्मेट्स कैसे होते हैं इनैक्ट करने के, रोमांस, आइडियोलॉजीज। तभी एक पंद्रह अठारह साल के इंसान को बड़ा इजीली लॉजिस्टिक लॉजिक यूज करके उसको लगेगा हाँ प्रॉब्लम क्या है कैजुअल में, वो उसके खुद के दिमाग से रीजनिंग से नहीं आ रहा, ए प्रायोरी थॉट नहीं है वो, ये सब बोरोड है। हमारे मोस्ट थॉट्स लाइफ में सोचे हुए नहीं है, वो सिंपल बोरोड हैं, हम कंज्यूम करते हैं, इसको कहते हैं ऑब्जर्वेशनल मॉडलिंग। सो आप जिस भी इंसान से मिल रहे हो, आप पहले उससे जब वार्तालाप करोगे तो जो आप नेगोशिएशन टेबल पे जब बैठोगे तब वो इंसान भी अपने आप को डिस्कवर करेगा वो कौन है। इट्स वेरी लाइकली एक इंसान एक स्पॉट पे कह रहा हो, डेटा पॉइंट पे कि मैं बहुत एम्बिशियस हूँ, लड़का लड़की दोनों के साथ हो सकता है, और मैं लेट्स से पच्चीस में बहुत एम्बिशियस हूँ, मेरी जिंदगी मेरी गोल है और यही मेरी पर्सनालिटी है, एंड तुम वहाँ पे लिखते हो कि इस इंसान की पर्सनालिटी मैंने फिगर आउट कर ली, हम दोनों बहुत कंपैटिबल हैं, ये बड़ा ये बड़ा ये बड़ा। Right after, let's say 30 में, the person or either of you discover something about yourself and you realize that's not my life, that's actually stupid. मैं क्या फालतू की भौतिक मटेरियलिस्टिक चीज में पड़ा हुआ था, मैं एक साइक्लिकल वर्क टॉक्सिक साइकिल में पड़ा हुआ था। Like you may actually realize different things and ideologically, situationally, your entire way of thinking life may change. And अगर एक इंसान अभी भी पकड़ के बैठा है उस इंसान से कि 25 साल वाले की भाई तेरी तो यही होनी चाहिए थी, एम्बिशियस एंड याडा याडा याडा, अब क्या करें?
तो हम कहेंगे अब तो हम इनकॉम्पैटिबल हो गए। इंसान कह रहा है मुझे गृहस्थी चाहिए, मैं भी मुझे गार्डनिंग करने का शौक है, मुझे पीस चाहिए लाइफ में, काम मैं छह घंटे करना चाहता हूँ, काम मुझे अभी भी है, प्यार अभी भी है, लेकिन मैं उस पागल लेवल का एम्बिशियस नहीं क्योंकि मुझे वो सिक्लिकल दिख रहा था। मुझे दिख नहीं रहा था कि मैं ये जो कर रहा हूँ वो अपने लिए कर रहा हूँ, लेट्स जस्ट से मैं किसी और के लिए कर रहा था, मैं किसी कंपनी के लिए ऐसे पागल की तरह काम कर रहा था जहाँ पे मुझे रिटर्न में कुछ नहीं दे रहे थे वो। ये मैं जिस चीज के लिए भाग रहा था वो मुझे एक्चुअल में अंदर एक खोखलापना था, उसको भरने के लिए मैं बाहर के अचीवमेंट से भर रहा था। और मुझे रियलाइज हुई मैं जितना भी बाहर अचीवमेंट भरता जाऊं वो चीज वापस रीसेट होए पड़ी थी, रीसेट होए पड़ी थी। मेरे कहने का मतलब है, इन एग्जांपल्स में आपको समझाना चाह रहा हूं कि इंसान बदलता भी जाएगा with also realizations over the period of time. उसके बाद आते हैं पीस की बात कही, घर पे आए हमें पीस मिले। It completely depends on the level of problem solving you doing. एक इंसान कैपे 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 वहां होती है जहां पे कोई भी चीज बहुत लंबे टाइम से रिजॉल्व नहीं हुई है and there are now litters of those things and instances पे वो चीजें एक्टिवेट होती हैं, फिर कैपे कैपे स्टार्ट हो जाती है। द थिंग इज कि तुमको यहाँ पे देखना पड़ेगा अगेन हम प्रॉब्लम सॉल्विंग किस लेवल पे कर रहे हैं कि जहां पे कोई प्रॉब्लम आती है हम देखते हैं कि इसका परमानेंट सोल्यूशन क्या हो सकता है। तो पीस एक्चुअल में एक्वायर होती है वॉर से। वॉर से मतलब फिजिकल वॉर नहीं, बट वॉर एक इंटेलेक्चुअल वॉर से ऑफ प्रॉब्लम सॉल्विंग। इंसान ऐसे एक्ट करेगा, मैं ऐसे एक्ट करूंगा। The thing is it's so easy to understand, that's why it makes sense to us कि मैं घर आता हूं एंड कुछ नहीं, बस शांति है। But the thing is we never think कि ऑब्वियसली ये डिजायरेबल स्टेट है, बट इसको अचीव करना पड़ता है। It's an achievement based state. Let's say उसके लाइफ में कुछ प्रॉब्लम चल रही हैं, उसके दिमाग में कुछ कंप्लेंट्स हैं, बट अब तू वैसा इंसान नहीं होना चाहिए जो मेरी, देयरफॉर मैं तेरे को एक पर्सनालिटी बेस्ड अटैक करने वाला हूं टू इनवैलिडेट तेरी सारी कंप्लेंट्स जो एक्चुअल में हो सकता है बहुत ही वैलिड हो, जो तुम्हारी रिलेशनशिप हो सकता है खोखला कर दे अंदर से। कंप्लेंट्स की भी वैलिडिटी कंप्लेंट्स के कंटेंट मैटर पे डिपेंड करती है ना। मैं ये नहीं कह रहा हर कंप्लेंट में बहुत वैलिडिटी है, बट हो सकता है बहुत कंप्लेंट्स में बहुत वैलिडिटी हो। Depends on the complaint. You have to understand, peace is also a matter of resolution, conflict resolution. तुम्हारे सामने कॉन्फ्लिक्ट आती है, तुम कहते हो ओके मुझे नहीं चाहिए तीन महीने तक, good attitude right, let's see इसको कितने 25 क्रिएटिव वेज में हम सॉल्व कर सकते हैं, आउट ऑफ द बॉक्स सोचते हैं। फिर आया लॉ। लॉ वाला मैटर आई थिंक ये बहुत डेंजरस इसलिए है क्योंकि हम एक बहुत ग्रेट अननोन से अपने आप को मैच कर रहे हैं। शादियों में एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम ये होती है, एक रिलेशनशिप लेट्स जस्ट से जहां पे आइदर आप सिंपल एक नार्सिसिस्ट साइकोपैथ को डेट कर रहे हो, and narcissist psychopath let's say because of their personality are always engaging in sensation seeking. Relationship का नेचर सेंसेशन सीकिंग से कंप्लीट ऑपोजिट है। सेंसेशन सीकिंग वो इंसान है जो चीजों में बहुत जल्दी बोर हो जाएगा। वो ये चीजें एक्चुअल में डिसऑर्डर्स में भी आ सकती हैं। इसको आप ये भी कह सकते हो ट्रेट इंपल्सिविटी हो गया, जिसके अंदर ट्रेट इंपल्सिविटी है लेट्स से बिकॉज उनको एक्चुअल में लेट्स से सीपीटीएसडी है, हो सकता है उनको बॉर्डरलाइन पर्सनालिटी डिसऑर्डर है, हो सकता है उनको एडीएचडी है, बहुत सारी चीजें हो सकती हैं जिनकी वजह से इंपल्सिविटी इंसान की हाई हो सकती है। हो सकता है वो न्यूरोलॉजिकल इन नेचर हो, यानी कि डोपामिनर्जिक इन नेचर है, हो सकता है सेरोटोनर्जिक इन नेचर हो। तो चीजों के हार्मोनल, न्यूरोट्रांसमीटर, ये सब भी चीजें हो सकती हैं रिस्पॉन्सिबल। लेकिन एक फर्क है दोनों चीजों में। साइकोपैथ और नार्सिसिस्ट जब अगर सेंसेशन सीकिंग के पीछे जा रहा है तो कॉग्निटिवली वो कहेगा जो मुझे चाहिए मुझे वो ही चाहिए, इसको अगर कुचलना पड़े मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। यहाँ पे आप हमेशा कटते हो। बाकी जितने लोगों की मैंने बात कही उनके पास एक लेवल पे स्ट्रेंथ है जिसे हम कहते हैं समझदारी, कि वो कह सकते हैं यार इवन तो मेरा दिमाग फट रहा है लेकिन चीज सही नहीं है, यानी कि मैंने अपनी वैल्यू सिस्टम को ऊपर रखा हुआ है, मैं कॉग्निटिवली चूज करता हूं, इवन दो मेरा दिमाग में हमेशा अट्रैक्शन आता है, मैं इंपल्सिव सोचता हूं एक्ट करने की, या मैं हो सकता है बहुत जल्दी चीजों से बोर हो जाऊं। एडीएचडी, आप इसलिए हमेशा नई चीजें नई चीजें नई चीजें सीख करते चले जाते हो, क्योंकि आप न्यूरोलॉजिकली आपका ब्रेन ऐसा है, कॉम्प्लेक्स है हर चीजें, मैं समझ सकता हूं, और इसलिए मैं तुम्हें कॉम्प्लेक्सिटी दे रहा हूं। अगर आप ऐसे इंसान के साथ हैं जहां पे आपको स्टार्टिंग से दिख रहा है एक मैं की अलग लेवल पे लेट्स से प्रायोरिटाइजेशन है और उसमें सेल्फिशनेस है, अगर आप इंसान के साथ एक non judgementally like you let them open up, because narcissist और साइकोपैथ के साथ एक और चीज क्या होती है, they love to they love to tell you कैसे उन्होंने लोगों की मारी है। I am not kidding, they love it, because वो एक्चुअल अचीवमेंट्स देखते हैं इन सब चीजों में। द थिंग इज, तुम एक्चुअल में अगर सुनते हो इस इंसान के बगल में बैठ के कि ये बड़े प्राइडफुली बताता है कि किसने उसकी कैसे ले ली, उसको कैसे वो कर दिया, ये क्या कर दिया, these are all symptoms, these are all symptoms जो क्लियरली दिखा रहे हैं लैक ऑफ एम्पैथी है। सेकंड है कोई गिल्ट नहीं है। थर्ड है एक विलिंगनेस है, ऑलमोस्ट इंस्टेंटेनियस विलिंगनेस है रिवेंज या वेंजफुल मोड पे आने में, जहां इनके सेल्फ इंटरेस्ट कोलाइड करते हैं। तो आप ये सब चीजें आपको इंसान के साथ बैठ के आप देख सकते हो कि इनकी साइकोपैथी नार्सिसिज्म आपको नेसेसरली टेस्ट देने की जरूरत नहीं कि टेस्ट लो। आप सिर्फ इंसान के साथ कैजुअली बैठ के बहुत कैजुअल बातों में जिनमें आप जज नहीं कर रहे हो, आप अपने दिमाग में आपकी बत्ती जल रही है बै बै, लेकिन आप सामने कह रहे हो तूने ये किया, हा हा हा, एक सॉर्ट ऑफ डिसेप्शन है श्योर, बट इसको अलाउ करो, क्योंकि तुम्हें निकालना है इस इंसान की सच्चाई, तो तुम उसको वो विजिलेंस नहीं प्रोवाइड कर सकते जहां पे उसको लगे कि शिट मैं ये नहीं बोल सकता। उसको ये होना चाहिए कि हाँ हम लोग तो बस शेयर करें अपनी स्टोरीज। तो आपको हो सकता है स्टोरीज मिले जहां पे बुलिंग करिए किसी के साथ इन्होंने, और वो बता रहे हैं बड़े चौड़ से। जहां आप ये सब देख रहे हो तो एक चीज समझना, ये इंसान जिस दिन तुम्हारे अगेंस्ट गया, जिस दिन इसका मन किया तुम्हारे लेने का, ये सारी चीजें तुम पे भी अप्लाई होंगी। और यहां पे आप, मैं आपको बता दे रहा हूं, बहुत बड़ा जो ग्रुप है इस परसेंटेज का, ये है जो लॉस का मिसयूज करते हैं। मैं लिखित में दे सकता हूं उसको, हर चीटर साइकोपैथ या नार्सिसिस्ट नहीं होता, बहुत तरह के चीटर्स हो सकता है, अगेन ट्रेट इंपल्सिविटी हो सकती है, हो सकता है किसी के अंदर बचपन में उनके साथ ऐसी चीजें एक्सपीरियंसेस हुए हैं जिसकी वजह से वो सेल्फ या रिस्की सेक्सुअल बिहेवियर के प्रति उनका और ज्यादा जा चुका है। इसके पीछे प्रॉपर लिटरेचर है, उनका जो सेल्फ कॉन्सेप्ट है वो कंप्लीटली तबाह हो चुका है या फिर बहुत बुरी तरह से गिल्ट रिडन है, तो वो दूसरों से किसी भी तरह से प्यार पाने के लिए उन्हें लगता है हमें टूल की तरह यूज करना पड़ेगा सेक्स, क्योंकि मेरे को ऐसे ही मेरी खुद की औकात, मेरी खुद की वैल्यू यही है कि मैं एक टूल ही हूं, क्योंकि बचपन में जब एक छोटा सा बच्चा था उस बच्चे को यह सिखा दिया गया अब्यूज करके।
ये सब साइकोलॉजी है, ये सब कॉम्प्लेक्स है। तो मैं कहना चाह रहा हूं हर चीज को साइकोपैथी और नार्सिसिज्म से मत समझो, कुछ चीजों के कॉज डिफरेंट भी हो सकते हैं। बहुत सारे सेक्स वर्कर्स आपको लाइफ में मिलेंगे जिनकी लाइफ में वो इसलिए नहीं कर रहा है क्योंकि उनको बहुत मजा आ रहा है, वो इसलिए कर रहे हैं उनके चाइल्डहुड में जो एपिसोड्स हुए हैं, जो इवेंट्स हुए हैं, उन्होंने उनकी दशा उनके दिमाग में ऐसी बना दी है कि वो अपने आप को उससे ऊपर समझते ही नहीं है। तो ये सब चीजें भी बहुत इंपॉर्टेंट हैं। लॉ, इसीलिए आपको यहां पे prevention is better than cure वाला गेम खेलना पड़ेगा। आप जिस इंसान के साथ हो, प्लीज भली भांति आंखें खोलो, कान खोलो, आशिकियों को फुटबॉल बना के लात बनाओ। आप एक ऐसी जगह पे रह रहे हो, मानो ना मानो, ऐसे लैंड धरती पे रह रहे हो, पार्ट ऑफ पृथ्वी पे रह रहे हो, जहां पे मानो या ना मानो आपके अगर फड़वाने पे कोई आ गया तो आप बस लड़ते रहोगे जिंदगी भर, और वर्ड है जिंदगी भर। तो यहां तो आपको ये सोच समझ के डिसीजन लेना पड़ेगा। लास्ट जिसको ये एडवाइस दे रहे हैं, मैं यहां पे एक सिंपल सी एडवाइस दूंगा, इसीलिए किंग कॉन्ग बनो अपनी लाइफ में नेगोशिएशन में। Everything is negotiable. Two simple subsets हैं याद रखना खतरनाक नेगोशिएटर के। Everything is negotiable and second, I am here to get the best deal given the contents on the table, given the offers, contents and जो भी चीजें हैं, I will secure the best deal. ये होता है नेगोशिएटर। नेगोशिएटर माइंडसेट है जो हवा देखता है, हवा कहां पे। कई बार होगा हवा का रुख तुम्हारे अगेंस्ट है, कई बार होगा तुम हार रहे हो, हारते हुए भी जीतने वाले को नेगोशिएटर कहते हैं, क्योंकि दुनिया उसको रजिस्टर करेगी तुम हार गए, लेकिन तुम्हें पता है कि हार का डैमेज एक्चुअल में 90% था, मैं उसको ले गया कहां पे 41% पे, श्योर मैं हार गया, बट ब्रो डैमेज इतना रिड्यूस कर गया, प्लस इसमें भी कुछ डील्स ले गए हैं, प्लस लॉन्ग टर्म में इसको पलट सकते हैं। नेगोशिएटर माइंडसेट ये होता है। लोग मुझसे कई पूछते हैं कि आपकी फिलोसफी क्या है, ये सब क्या, मैंने आज तक अपनी अपनी फिलोसफी एक परसेंट भी शेयर नहीं करी है, मैं आज तुमसे पहली बार शेयर कर रहा हूं। वो ये है, लाइफ मैं जैसे देखता हूं वो है constant negotiation, constant and across across table, economic, psychological, across relationships, across every single inter group, hierarchical, सब perspectives मैं देखता हूं। जो खतरनाक लेवल पे पावर से आ रहा है, इकोनॉमिक पावर से आ रहा है, पहले उसके पास बहुत तगड़े लेवल की कैपिटल होती है, ऑल्सो डोमिनेंस होता है नेगोशिएटिंग टेबल में, तो वहां पर पावर होती है, प्लस तुम्हारे पास बहुत सारे ऑप्शंस हैं, क्योंकि money can buy you a lot of options, तो तुम्हारे ऑप्शंस टेबल पे तो तुम जो लाते हो वो बहुत ज्यादा होते हैं, तो तुम नेगोशिएट बहुत बेटर कर पाते हो। इसलिए जिंदगी में बहुत तगड़े लेवल पे ताकतवर बनो, इकोनॉमिकली ताकतवर बनो, शादी से पहले बहुत लेवल पे ताकतवर बनो, you can afford insanely good lawyers, लोग तुम्हारी इज्जत करेंगे, तुम्हारी कॉन्फ्लिक्ट्स तुम 80 जो शायद इंसान सामने वाला बोल रहा है वो इजीली पैसे की वजह से रिजॉल्व कर पाओगे, और अगर वर्क नहीं कर रहा तो उनको इतना खतरनाक ऑफर दे सकते हो कि you can literally just buy yourself out of that relationship. You can.
I think most लोग लाइफ में इनके फट के चौराहे इसलिए हो जाते हैं क्योंकि आप इकोनॉमिकली फंसे हुए हो बहुत बुरी तरह से, और आप सोच रहे हो प्लीज इमोशनली एम्पथाइज करो ना, और अगर आप गलत इंसान के साथ चक्कर में फंस गए तो वो नहीं करने वाला। एंड बात गलत इंसान की है ही नहीं, कोई भी अच्छे से अच्छा इंसान सिचुएशन टू सिचुएशन पे डिपेंड कर सकता है। वो दुनिया का सबसे खराब इंसान हो सकता है आपके लिए, समाज के लिए हो सकता है तो अब भी वो बहुत बढ़िया इंसान हो, बहुत सारे लोगों के लिए हो सकता है बिल्कुल महात्मा हो, अरे क्या, क्या औरत है, क्या आदमी, क्या व्यक्ति है यार, बिल्कुल क्या मेरी मदद करता है। वही इंसान हो सकता है किसी लिए काल हो। मैं हमेशा इंसानों को एक एडजस्टेबल एंटिटी की तरह देखता हूं। The thing is they act according to the deal you bring on the table. All humans, I can create the kindest person out of the biggest psychopath if I can bring the right deal on the table. मेरे प्रति at least the greatest friend I can have. It all depends on negotiation. तुम्हारी औकात क्या है, इसीलिए तुम टेबल पे क्या ब्रिंग करके आ रहे हो। इसीलिए अगर तुम कुछ ब्रिंग करके नहीं आ रहे हो, तुम्हारे सारे वर्ल्ड व्यू, तुम्हारी सारी फिलोसफी, तुम्हारी सारे ख्याल, तुम्हारा सारा रोना, तुम्हारी सारी विक्टिमाइजेशन, तुम्हारी सारी इंस्टाग्राम की रील्स जहां पे तुमको सिखाया जा रहा है दर्द, प्यार, आदमियों के साथ ये होता है, वो सब हवा है, जीरो वैल्यू है उसकी। And I care about value. मैं एक्चुअल में प्रैक्टिकल फिलोसोफर हूं। मैंने सब कुछ चट मारा है, सब कुछ पढ़ लिया और मैंने देखा बहुत सारी चीजों की वैल्यू कहीं कुछ नहीं है सच्चाई में। वो ख्याली पुलाव है। ख्याली पुलाव में मेरे को मेरी फेवरेट थिंग है to engage in, to be very honest I love it. You know why? Because I can afford it. मैं इस वक्त मिमेटिक थ्योरी पढ़ रहा हूं बैठ के, रेने जिरार्ड की पढ़ रहे, in practical sense zero application देख रहा हूं मैं उसकी लाइफ में, but it makes me think. It's beautiful creative expedition into the formation of let's say society. But imagine करो अभी लाइफ के लगे हुए हैं, बट यार पूरा चट मारा भाई तुमने, पूरे पूरे सब्जेक्ट चट मारे हैं, लेकिन तुम बगल में बैठते हो इंसान इंसान क्या क्या दिमाग है इंसान का, मजा आता है, लेकिन जेब में ढेले भर का पैसा नहीं है। इज्जत 25% पे आ जाएगी 100 से एक सेकंड में। जो 100% अक्रू किए थे तुम कि भाई क्या बात है, क्या क्या मिसाज है भाई साहब का। एक बुरा मत मानना, एक बात करने वाला हूं, दुनिया के जितने भी सबसे बड़े से बड़े महा से महागुरु की भी बात कर लो, सब अरबपति थे। मैं यहाँ पे क्रिटिसाइज या वो नहीं कर रहा हूं, मैं कह रहा हूं नेगोशिएशन टेबल पे they came from actually a very economic powerful background, they started from nothing, they became multi millionaires and उसको लेके वो फाउंडेशन रख के इस लेवल पे वो एक्सपेंड कर पा रहे हैं। और तुम्हारे साथ जब वो टेबल पे आते हैं तो उनके चार बैकग्राउंड में तुम्हें पता नहीं क्यों तुम कभी सोचते नहीं हो, बॉडीगार्ड चल रहे होते हैं, चार बॉडीगार्ड चल रहे हैं, एक तुम्हारी एसयूवी में चल रहे हैं, वो लैंड रोवर में चल रहे हैं, कहां की कार है तुमने कभी अफोर्ड करी है? तो भाई एक चीज समझो ना, नेगोशिएशन के पॉइंट ऑफ व्यू से तुम्हें चाहिए affordable detachment. I can afford to be detached. Detachment practical philosophy में ऐसे वर्क करती है। जब तक मैं इकोनॉमिकली अफोर्ड ही नहीं कर सकता detachment, it doesn't make sense. जो कि तुम्हें लग रहा है पैराडॉक्सिकल है, पैराडॉक्सिकल नहीं है एक्चुअल में, इट वर्क्स परफेक्टली। इसीलिए तुम्हारे सारे गुरु ये बात कर पाते हैं, डिस्पाइट अभी इनका बैंक अकाउंट में देखोगे तुम्हारे हवाइयां उड़ जाएंगी, तुम्हारे खानदान की सारी वेल्थ मिला लोगे उससे ज्यादा वेल्थ है इनके पास, बट वो हो सकता है डिटैच्ड हो उससे।
बट वो इकोनॉमिकली उनको हेल्प कर रही है लाइफ में इन वेज जो वो शायद मुझसे कभी एडमिट नहीं करेंगे, but it does in every single way, from their equipment to their setup, organisational capacity, event organisations, पूरी चीजों को फैसिलिटेट करना, एडमिनिस्ट्रेशन रखना, मैनेजमेंट करना, इतने सारे लोगों को हायर करना, इतने सारे लोगों को खाना खिलाना, इतने सारे लोगों को ऑल्सो इनकम जनरेट करना, फिर तुम्हारे को फ्लाइट्स लेना, प्राइवेसी इंश्योर करना, सेफ्टी इंश्योर करना, सबके लिए करोड़ों रुपए का खर्चा भाई सब चीजों का। फ्री में हो रही है क्या? तो इकोनॉमिक स्ट्रेंथ से हो रही है, इज माय पॉइंट. तुमको एज एन इंडिविजुअल भी ये समझना है कि भाई डिटैचमेंट चाहिए जिंदगी में, यानी कि भाई हम किसी के मोहताज नहीं है। लेकिन भाई अगर आई बात दिखाने की तो भाई हम ऊपर से नीचे पलट देंगे एक सेकंड में पूरी पूरी कायनात। ये है औकात, लेकिन that does not define me. Practical philosophy life में। I hope this video helps.